मुंबई के पूर्व पुलिस कमिश्नर parambir singh एक के बाद एक uddahv thackeray की मुश्किलें बढ़ाते ही जा रहे हैं। जहां पे uddahv thackeray गवर्नमेंट के द्वारा पहले सोचा गया था कि anil deshmukh की गिरफ्तारी की है तो वो अब जल्द ही parambir singh को भी गिरफ्तार कर लेंगे, लेकिन parambir singh जो है वो एक बहुत ही बड़े मास्टरमाइंड निकले और parambir singh ने सबसे पहले एक बहुत ही बड़ा गेम खेलते हुए सुप्रीम कोर्ट से अपने आप को प्रोटेक्शन दिलवा लिया कि वो उनको जो है मुंबई पुलिस गिरफ्तार नहीं कर सकती। जिसके बाद वो मुंबई पुलिस के सामने पेश हुए, अपना स्टेटमेंट भी दर्ज कराया। मुंबई क्राइम ब्रांच के सामने पेश होकर उन्होंने अपना स्टेटमेंट भी दर्ज कराया। उसके बाद वो जो है वापस भी लौट गए। लेकिन अब इन्हीं सब चीज़ों के बीच में उन्होंने uddahv thackeray गवर्नमेंट को गवर्नमेंट को एक और बड़ा झटका दिया है, क्योंकि आप सबको पता होगा कि मुंबई पुलिस के द्वारा उनको जो है भगोड़ा साबित कर दिया गया है। लेकिन अब जब वो वापस लौट आए हैं और उन्होंने अपना स्टेटमेंट दे दिया है, तो अब इन्हीं सब चीज़ों के बीच में वो जो है मुंबई हाईकोर्ट पहुंचे हैं और मुंबई हाईकोर्ट में उन्होंने एक याचिका दाखिल की है, जहां पर उनके द्वारा सीधा-सीधा बोला गया है कि अब जब वो वापस लौट आए हैं तो उनको जो भगोड़ा साबित किया गया है उसको जो है पूरी तरह से रद्द कर दिया जाए और इसको उस केस को जो है वापस ले लिया जाए। मतलब कि जो भी उनको भगोड़ा घोषित किया गया था, उसके बाद जो उनकी प्रॉपर्टी सीज करने की बात की जा रही थी, अब उसको पूरी तरह से बंद कर दिया जाए, क्योंकि वो जो है पूरी तरह से कोऑपरेट कर रहे हैं मुंबई पुलिस को भी, और साथ में ही उनके द्वारा ये भी बोला जा रहा है कि वो जल्द ही सीबीआई के सामने भी पेश होंगे। तो कहीं ना कहीं parambir singh ने एक बहुत ही बड़ा गेम खेला हुआ है, जिसकी वजह से ना मुंबई पुलिस ही उनको गिरफ्तार कर पाई, ना ही महाराष्ट्र सीआईडी की टीम गिरफ्तार कर पाई, और अब जो है बहुत कम चांसेस है कि सीबीआई या ईडी के द्वारा, सीबीआई के द्वारा जो है इनको गिरफ्तार किया जा पाए। देखते हैं आने वाले टाइम पे क्या होता है। लेकिन parambir singh जिस हिसाब से गेम खेल रहे हैं, इसकी वजह से जो uddahv thackeray की मुश्किलें हैं वो एक के बाद एक बढ़ती ही जा रही है। uddahv thackeray की तरफ से जो कोशिश की गई थी parambir singh को गिरफ्तार करने की, वो अब पूरी तरह से नाकाम होती हुई दिखाई दे रही है। आपका क्या ओपिनियन है इस पर? आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।